नमस्कार दोस्तों, आप सबने काजू तो खाए ही होंगे, लेकिन आज उसके बारे में आपको एक shorts story भी सुनाते हैं। काजू शब्द तुपी भारतीय शब्द अकाजू से आया है, जिसका अर्थ है अखरोट। तुपी मतलब ब्राजील की विभिन्न नदियां, विशेष रूप से अमेज़न की घाटी में रहने वाले भारतीय लोग। एकमात्र अखरोट है जो पूरी तरह से बिना छिलके के बेचे जाते हैं, क्योंकि बाहरी आवरण त्वचा में जलन पैदा करता है। काजू की खोज यूरोपीय लोगों ने पंद्रह सौ अट्ठावन के आसपास ब्राजील में की थी। काजू को पहले अखाद्य माना जाता था। समय के साथ यह महसूस किया गया कि ये फल की त्वचा थी, न के बीज, जो परेशान कर रहे थे। यूरोपीय लोगों को काजू के बीज काफ़ी स्वादिष्ट लगे, हालांकि उन्होंने शराब बनाने के लिए काजू का इस्तेमाल किया। दिलचस्प बात यह है कि यहाँ के मूल निवासियों ने काजू खाना स्थानीय कैपुचिन बंदरों से सीखा था और बाद में पंद्रह सौ साठ के आसपास काजू को गोवा ले आए और उसके तुरंत बाद भारत की यात्रा की। एक बार जब पेड़ ने भारत में जड़ें जमा ली तो ये जल्द ही भारत के पूरे तटीय क्षेत्र जैसे कि महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा और पश्चिम बंगाल पे विजय प्राप्त करने लगा। ये एक शुरुआत थी जो आज अरबों डॉलर का वैश्विक उद्योग बन गया है। भारतीय लोगों ने अखरोट में उपचार गुणों की खोज की और काजू बहुत लोकप्रिय हो गए। सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में काजू दक्षिण पूर्व एशिया और अफ्रीका में फैल गया था और वर्तमान में काजू के बीज पर खाद्य के रूप में और उनके वाणिज्य के लिए निर्भर है। काजू का आधुनिक इतिहास लगभग उन्नीस सौ पाँच में अमेरिका पहुंचा। काजू उन्नीस सौ बीस के मध्य तक लोकप्रिय नहीं हुआ। काजू के पेड़ लगाने के लगभग चार सौ साल बाद नट्स के व्यावसायिक मूल्यों का एहसास नहीं हुआ था और आज काजू वैश्विक कमोडिटी बाजार में सबसे मूल्यवान नट्स में से एक बन गया है, जिसका बाजार मूल्य छह पॉइंट दो सात बिलियन अमेरिकी डॉलर है। जब सामान्य खाद्य निगम ने उसको संयुक्त राज्य और यूरोप में नियमित रूप से भेजना शुरू किया, तब काजू जाके लोकप्रिय हो गया और उन्नीस सौ इकतालीस तक भारत से सालाना बीस हज़ार टन काजू भेज दिए गए। और ये वो काजू है जो आज हम बहुत सारी सब्जियां और मिठाई में इस्तेमाल करते हैं। ये थी काजू की shorts story. हम उससे रेसिपी भी बना चुके हैं, अगर आपने नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप देख सकते हैं।
अगर ये short story अच्छी लगी हो तो वीडियो को like, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और हाँ, वो बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा।